IPL 2024 अपने सबसे रोमांचक फेज में पहुंच चुका है और आईपीएल में हमें जो एक्साइटमेंट मिसिंग लग रही थी वो एक्साइटमेंट भी लौट आई है और इसका सबसे बड़ा कारण रहा है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला गया वो वर्चुअल क्वार्टर फाइनल मुकाबला। आरसीबी ने जिस तरह से चेन्नई सुपर किंग्स को हराकर वाइल्ड कार्ड एंट्री करके प्लेऑफ में अपनी जगह बनाई है, सभी फैंस के मन में प्लेऑफ को लेकर एक अलग ही एक्साइटमेंट है। 21 मई से प्लेऑफ खेले जाएंगे और प्लेऑफ के लिए हमें अपनी 4 टीमें भी मिल चुकी हैं। पहले नंबर पर kolkata knight riders है, दूसरे स्थान पर sunrisers hyderabad है, तीसरे स्थान पर rajasthan royals है और चौथे पर royal challengers बेंगलुरु है। 21 मई को प्लेऑफ का पहला मुकाबला खेला जाना है जो कि क्वालिफायर 1 है। क्वालिफायर 1 पहले और दूसरे स्थान की टीम यानी कि कोलकाता और sunrisers hyderabad के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। जो भी टीम ये मुकाबला जीतेगी वो सीधे फाइनल में अपनी जगह पक्की कर लेगी। इसके बाद 22 मई को एलिमिनेटर खेला जाना है। ये मुकाबला भी अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही खेला जाएगा। एलिमिनेटर में तीसरे और चौथे स्थान की टीमें आमने सामने होंगी, यानी कि rajasthan royals और royal challengers bangalore. एलिमिनेटर एक तरीके का नॉकआउट मैच है। जो भी टीम इस मैच को हारेगी वो प्लेऑफ से बाहर हो जाएगी और जीतने वाली टीम क्वालिफायर 1 के विनर से क्वालिफायर 2 में आमने सामने होगी, जो कि चेन्नई में खेला जाएगा। क्वालिफायर 2 जीतने वाली टीम क्वालिफायर 1 के विजेता के साथ फाइनल में भिड़ेंगी। फाइनल भी चेन्नई में ही खेला जाना है। ये समीकरण तो हम सभी जानते हैं, लेकिन आपको याद दिला दें कि IPL 2024 में बारिश का साया भी लग चुका है। पिछले 3 मैच बारिश की भेंट चढ़ चुके हैं। अब ऐसे में सवाल उठता है कि अगर प्लेऑफ में बारिश दखलंदाजी करती है तो क्या प्लेऑफ के मैचेस में Reserve Day है या फिर नहीं, और फिलहाल इन दोनों ही वेन्यू पर वेदर कैसा है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इन सभी सवालों के जवाब देंगे। आपको बता दें कि पिछली बार जहां सिर्फ फाइनल में ही Reserve Day रखा गया था, लेकिन इस बार प्लेऑफ के सभी 4 मुकाबलों में Reserve Day दिया गया है, यानी कि क्वालिफायर 1, एलिमिनेटर, क्वालिफायर 2 और फाइनल, इन सभी 4 मुकाबलों में Reserve Day अवेलेबल है। बात अगर वेदर की करें तो फिलहाल अहमदाबाद में इस पूरे हफ्ते बारिश के कोई भी संकेत नहीं है। मौसम पूरी तरीके से साफ है। आईएमडी की रिपोर्ट की माने तो अहमदाबाद में उल्टा गर्मी के बढ़ने के चांसेस ज्यादा हैं। ऐसे में क्वालिफायर 1 और एलिमिनेटर के मुकाबले पर बारिश का कोई भी साया नहीं है। लेकिन अगर बात चेन्नई की करें तो चेन्नई में बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है। ऐसे में अगर बारिश होती है तो क्वालिफायर 2 और फाइनल जो कि चेन्नई में ही खेले जाने हैं, इन दोनों ही मुकाबले के लिए Reserve Day रखा गया है।
आपको बता दें कि क्वालिफायर 2 24 मई को खेला जाएगा। प्लेऑफ के हर मुकाबले में एक्स्ट्रा टाइम का भी प्रावधान है, यानी कि अगर बारिश होती है और मैच 7:30 बजे से शुरू नहीं हो पाता है तो ये समय बढ़ाकर 9:30 कर दिया जाएगा, यानी कि 9:30 बजे तक एक भी ओवर के नुकसान के बिना मैच शुरू किया जा सकता है। उसके बाद भी अगर मैच शुरू नहीं हो पाता है तो फिर ओवर में कटौती की जाएगी। और इसके बाद भी अगर पूरे समय बारिश होती है और 5 ओवर का मैच भी नहीं हो पाता है, ऐसे में मैच को Reserve Day के लिए शिफ्ट कर दिया जाएगा। ऐसे में हम उम्मीद करते हैं कि बारिश आईपीएल के निर्णायक मुकाबलों में कल्प्रेट नहीं बनेगी और हमें उम्मीद है कि शानदार खेल के बाद ही हमें आईपीएल की ट्रॉफी का विजेता मिलेगा।